एक्चुअली ऑर्टा है। ओके, नाउ ये आपका नीचे वाला पोर्शन वेंट्रिकल है और ये आपका अट्रियम है, ठीक है। नाउ अट्रियम को हटाओगे, अट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में एक्चुअली क्या होता है, वाल्व होता है, ठीक है। कितने टाइप्स के वाल्व होते हैं आपको सारा बताऊंगा मैं। ये बाइकस्पिड वाल्व है। अब वाल्व अगर को अंदर देखोगे, वाल्व के अंदर देखोगे ओपन करके, ये आपको वेंट्रिकल का चेंबर दिख रहा है, ये आपको कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है जिसको कॉर्डी टेंडनी बोलते हैं। और नीचे अगर देख रहे हो बहुत सारा मसल्स आपको दिख रहा होगा, ठीक है, रिज टाइप मसल्स, इसको हम लोग पेपिलरी मसल्स भी बोलते हैं। ओके, पेपिलरी मसल्स बोलते हैं। चलो अब आ जाओ, उसको जो है अट्रियम को फिर से लगा दो, ठीक है। अब ये जो आप देख रहे हो इधर इस साइड आपका राइट अट्रियम है। ओके, चलो नाउ राइट अट्रियम को जब हटाओगे वहां पे ट्राइकस्पिड वाल्व पाया जाए। देखो एक दो तीन, तीन कस्प दिख रहा है। जब इस कस्प को हटाओगे तो अंदर देखोगे आप, हार्ट के अंदर देखोगे आप तो यहां पे आपको बहुत सारा मसल्स दिखेगा। Okay, that is called as what, papillary muscles और कॉर्डी टेंडनी। ये कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर जो है इसको कॉर्डी टेंडनी बोलते हैं। ये मैं आपको वेंट्रिकल्स के अंदर के चेंबर में क्या क्या है वो पोर्शन आपको दिखा रहा हूं। ओके, चलो फिर आगे हम बढ़ते हैं। चलो इसको हमने लगा दिया फिर से। ये जो आप देख रहे हो ये क्रॉस सेक्शनल व्यू देख रहे हो, ठीक है, ये कटा हुआ पोर्शन आप देख रहे हो। नाउ अब देखो ये चीजें देखो, ये सारे मसल्स आपको जो दिख रहा था ये पेपिलरी मसल्स है, और ये जो कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर्स है, ये जो कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर जो ऊपर से आपको दिख रही थी ये आपकी कॉर्डी टेंडनी है, और ये जो स्ट्रक्चर्स है ये आपका वाल्व्स है। ओके, वाल्व्स है। नाउ ये जो आप देख रहे हो, ये जो आप देख रहे हो ये यहां से किससे कनेक्टेड है, यस लेफ्ट वेंट्रिकल से, इसको हम लोग ऑर्टा बोलते हैं। और यहां पे भी वाल्व्स होता है, बहुत सारा हार्ट में वाल्व्स होता है, पाया जाता है, ठीक है। चलो सो एक बार एनिमेशन आप देख लो पूरा, कोई डाउट हो तो मुझसे पूछो। सबको क्लियरली दिख रहा है एनिमेशन? ये देखो स्टूडेंट्स, ये एक्चुअली वाल्व है, वाल्व को मैं और जूम करके आपको दिखा रहा हूं। यस, वाल्व को देखो रिमूव कर रहा हूं। यस, रिमूव करने के बाद आप ऊपर की तरफ देख पा रहे हो ऑरिकल्स में। यस, क्लियर है सबको? नाउ ये देखो दोनों वेंट्रिकल के बीच में पार्टीशन वॉल्स है स्टूडेंट, देखो ये देखो, यस, ये वाल्व्स, वाल्व्स को हटाया। ओके, अब आप अट्रियम के अंदर देख पा रहे हो। चलो क्लियर है? यस, वाल्व्स को हमने फिर से वापस लगा दिया।
नाउ ये बाहर से आपको heart ऐसा दिखता है। अब जब कट करोगे heart आपको ऐसा दिखेगा। ओके, बोलो, heart का एनिमेशन सबको क्लियर है? heart का एनिमेशन गाइस सबको क्लियर है? चलो, हाँ हाँ, रिटर्न एक्सप्लेन तो करूँगा ही ना, नहीं तो समझ में नहीं आएगा ना। चलो, एनिमेशन से ही समझ में आ जाता तो बहुत सारे एनिमेशन मार्केट में अवेलेबल हैं। देखो, ह्यूमन heart, ह्यूमन heart जो होता है, ह्यूमन heart जो होता है, यस, कॉर्डेट्स में जितना भी heart अभी तक आपको मैंने पढ़ाया, दो चेंबर, तीन चेंबर, सारे के सारे heart कैसे हैं? यस, मस्कुलर होते हैं, मस्कुलर प्लस, और ह्यूमन heart कैसा है? फोर चेम्बर्ड heart है, फोर चेम्बर्ड heart है। एक चीज आप ध्यान दो, एक चीज आप ध्यान दो, ये जो है, ये जो heart जो है, ठीक है, now four chambered हमारा heart होता है। इसकी लोकेशन की बात करते हैं, ये लोकेशन कहाँ होता है? आपको ऑलरेडी पता है, हमारा बॉडी कैविटी जो होता है, ठीक है, ये वाली जिस एरिया में चेस्ट है हमारा, जिस एरिया में लंग होता है, उस कैविटी को, उस एरिया को हम लोग बोलते हैं thoracic cavity. So this is located in the thoracic, thoracic cavity, thoracic cavity. Thoracic cavity में कहा? In between, in between two, in between two lungs. अगर आप heart देखोगे, अगर आप heart देखोगे, अगर ये आपकी लंग्स है, ये लंग्स है, ये आपका राइट लंग है, ये आपका लेफ्ट लंग है, तो heart जो होगा, heart जो होगा यहां पे लोकेटेड होता है, in between the two lungs. Now in between the two lungs जो स्पेस है स्टूडेंट्स, उसको हम लोग बोलते हैं mediastinum, mediastinum. So, so, so heart is located between space known as what? Mediastinum. इसका शेप कैसा होता है? एनसीईआरटी में लिखा हुआ है क्लेंच्ड फिस्ट, ठीक है, इसी को हम लोग बोलते हैं क्लेंच्ड फिस्ट। ऐसा ही होता है आपका heart, ठीक है। शेप कैसा होगा या आप साइज बोल लो, साइज कैसा होगा? क्लेंच्ड फिस्ट के जैसा शेप होता है। यस, क्लेंच्ड फिस्ट। एक चीज देखो, एक चीज देखो, यहाँ पे, यहाँ पे heart जो है, heart जो है वो टिल्टेड है towards left. Heart is slightly tilted to left, heart is slightly tilted to, heart is slightly tilted to left. Now जब लेफ्ट में की तरफ टिल्ट हो रहा है तो यहाँ पे एक डिप्रेशन क्रिएट हो रहा है जिसको हम लोग बोलते हैं नॉच, नॉच। लेकिन देखो heart की स्टडी को हम लोग क्या बोलते हैं? कार्डियोलॉजी। That means cardio का मतलब क्या होता है? Heart. So this notch is called as, कार्डियक नॉच। इस नॉच को हम लोग क्या बोलेंगे? Cardiac notch. समझने की कोशिश करो आप, समझने की कोशिश करो आप। हमारा heart जो होता है, ह्यूमन heart जो होता है कैसा होगा? मस्कुलर होगा, मस्कुलर होगा, उसमें चार चेंबर होंगे। लोकेशन कहाँ होगा? थोरेसिक कैविटी में होगी, इन बिटवीन टू लंग्स होगा, और ये टिल्टेड टुवर्ड्स the left होता है, और स्लाइटली यहाँ पे ड्यू टू टिल्ट के कारण यहाँ पे एक नॉच क्रिएट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं कार्डियक नॉच, ठीक है। नाउ इस स्पेस को हम लोग बोलते हैं मेडियास्टिनम, और इसका साइज कैसा होता है? क्लेंच्ड फिस्ट, ठीक है, क्लेंच्ड फिस्ट। फटाफट नोट डाउन करो, फिर थोड़ा सा हम आगे बढ़ेंगे। यस, नोटेड हो गया, फटाफट नोट डाउन करो, नोटेड हो गया। ओके गाइस, आगे बढ़ू मैं, बोलो फटाफट। ओके thank you. चलो देखो heart के लिए, ठीक है, heart बहुत डेलिकेट चीज है, ठीक है, यस, कईयों का टूट जाता है। सो, देखो heart को इंजुरी से बचाने के लिए, heart का इंजुरी से प्रोटेक्ट करने के लिए उसके चारों तरफ, उसके चारों तरफ एक कवरिंग होती है। सर टूट जाता है, यहाँ पे कई के टूटे ऑलरेडी हुए हैं, ठीक है। तो मैं वो उस, उस इंजरी की बात नहीं कर रहा हूं जो आप समझ रहे हो, दिमाग को साफ रखो, मैं heart की इंजुरी के प्रोटेक्शन की बात कर रहा हूं। सबसे पहले बात देखो कहां पे है, थोरेसिक कैविटी में, that means चारों तरफ बोन का कवरिंग है, एक तो वहां पे प्रोटेक्शन, उसके बाद heart के चारों तरफ एक कवरिंग होता है, डबल लेयर्ड कवरिंग होता है, ठीक है, डबल लेयर्ड मेसोडर्मल कवरिंग होता है। इस क्वेश्चन इसको हम लोग बोलते हैं पेरिकार्डियम, इसको हम लोग बोलेंगे पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम। पेरिकार्डियम क्यों बोलते हैं सर, इसका नाम पेरी-, पेरिकार्डियम क्यों पड़ा, जरा आप सोचने का कोशिश करो ना। पेरी, पेरी मतलब पेरीफेरी, पेरीफेरी मतलब बाउंड्री, ठीक है। Now cardium, study of heart, cardiology, मतलब कार्डियम के पेरीफेरी में जो लेयर है उसको हमने नाम दे दिया क्या, पेरिकार्डियम। बायोलॉजी बहुत इंटरेस्टिंग है। So, so this is protective covering. Now देखो इसमें दो लेयर है, एक आउटर, एक बाहर की तरफ है, और एक जो है आपका इनर लेयर है। एक आउटर लेयर है और दूसरा इनर लेयर है। इनर लेयर को स्टूडेंट्स, आउटर को हम लोग बोलते हैं पेराइटल, आउटर को हम लोग बोलते हैं पेराइटल पेरिकार्डियम, इनर को हम लोग बोलते हैं विसरल पेरिकार्डियम। आउटर को हम लोग बोलते हैं पेराइटल पेरिकार्डियम, इनर को हम लोग बोलते हैं विसरल पेरिकार्डियम। नाउ देखो इसके अंदर, इस लेयर्स के अंदर, इस लेयर्स के अंदर एक फ्लूइड भरा होता है, एक फ्लूइड भरा होता है स्टूडेंट्स, इसको हम लोग बोलते हैं पेरिकार्डियल फ्लूइड, इसको हम लोग बोलते हैं पेरिकार्डियल, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, पेरिकार्डियल फ्लूइड। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पेरिकार्डियल फ्लूइड। ना पेरिकार्डियल फ्लूइड क्या है, पेरिकार्डियम में जो फ्लूइड है उसको हम लोग पेरिकार्डियल फ्लूइड बोलते हैं। इसका काम क्या होता है, it allows frictionless movement, ठीक है, दोनों के बीच में रगड़ ना हो। Yes, it allows frictionless, frictionless movement. दूसरा, ठीक है, अगर इंजुरी हो, अगर इंजुरी हो तो ये शॉक को एब्जॉर्ब कर ले, ठीक है, शॉक एब्जॉर्बर। सर नहीं समझ में आया, बता रहा हूं, शॉक एब्जॉर्बर, शॉक एब्जॉर्बर का कहने का आप मतलब समझो, ठीक है। मान लो, मान लो आपके मास्टर जी, that means मैं, एक आपको डंडे से पीट रहे हैं, अभी तो मैं मार नहीं सकता यार, स्कूल के मास्टर जी को आप कल्पना कर लो, ठीक है, कल्पना, यहां कल्पना मैं इमेजिनेशन वाली कल्पना की बात कर रहा हूं, सुनो मेरी बात सुनो। मास्टर जी ने आपको डंडे से मारा, ठीक है, लेकिन मास्टर जी ने आपको क्या ऑप्शन दिया, बेटा तुम यहां पे एक पानी का पैकेट हाथ पे रख लो, वैसे मारूं या प्लेन हाथ पे मारूं, तुम्हारे पास ऑप्शन है, बताओ तुम कैसे मार खाना चाहते हो। तो ऑब्वियसली अगर जरा से भी कॉमन सेंस होगा, बोलोगे सर जी गुरुजी आप यहाँ पे पानी का पैकेट रख दो, आप उसके बाद हमको डंडे से मारो। क्यों बोलोगे कि नहीं बोलोगे, क्यों बोलोगे भाई? अब देखो जो होता है डंडे का फोर्स, ठीक है, इस पे पानी के वजह से उस मोमेंटम को एब्जॉर्ब कर लेगा। सर मोमेंटम क्या चीज होता है भैया, मास इंटू वेलोसिटी। मास्टर जी जितने तेज से मारते हैं लगता हमें उतना तेज है, मैं भी मार खाया हूं यार, ये तो कॉमन सेंस है। जब मास्टर जी को जोर से मारना होता है तो और तेज वेलोसिटी लगाते हैं, यस। तो वही देखो, मेरा कहने का मतलब ये है, अगर क्या रहेगा यहां पे पानी रहेगा तो वो शॉक को एब्जॉर्ब कर लेगा। That means heart को भी इंजुरी अगर होनी होगी, सॉरी हार्ट को भी, मुझे लगा यार तुम लोग को सॉरी बोल रहा हूं, ठीक है, तो हार्ट को भी जब इंजुरी होनी होगी तो क्या होगा, उसमें जो फ्लूइड होगा वो शॉक को एब्जॉर्ब कर लेगा। समझ में आया, वो शॉक को एब्जॉर्ब कर लेगा, सो इंजुरी का चांसेस यहां पे कम होगा। लेकिन कभी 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 क्या होता है, कभी कभी क्या होता है यहाँ पे बहुत तेज दर्द होता है, ठीक है। क्यों दर्द होता है? आपके ब्रेकअप वाली बात मैं नहीं कर रहा हूं, समझने का कोशिश करो। कभी-कभी यहाँ पे इंफेक्शन हो जाता है, कभी-कभी यहाँ पे इस फ्लूइड में इंफेक्शन हो जाता है और इंफेक्शन होने के वजह से यहाँ पे सूजन आ जाती है, जिसको हम लोग बोलते हैं पेरिकार्डाइटिस, जिसको हम लोग बोलते हैं पेरिकार्डाइटिस। और इस पेरिकार्डाइटिस में बहुत सीवियर पेन होता है। सर हमने भी सहा है, ठीक है, मैं उस पेन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं ये बीमारी वाली पेन की बात कर रहा हूं, ठीक है। फटाफट नोट डाउन करो, हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। फटाफट एकदम नोट डाउन करो, दो मिनट के अंदर, दो मिनट के अंदर नोट डाउन करो। हो गया नोटेड? बहुत हंसी आ रही है सबको। Okay Rohit, okay okay, very good very good very good, noted हो गए। चलो सुनो सुनो मेरी बात सुनो। heart जो होता है, हमारा heart, आपका heart, हम सबका heart, ठीक है, सबके पास होता है यार एक एक। सो, इसमें क्या होता है, चार चेंबर होता है। ये देखो, एक बनाया गोल सा अंडा यानी, और ये एक ऐसे लाइन टाना, बन गया ना हमारा heart. सर अगर ऐसा डायग्राम हम बोर्ड एग्जाम में बना दे तो मास्टर जी हमको फेल कर देंगे। बात तो सही है, लेकिन नीट निकालना है तो नीट में आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। चित्र खराब होगा तो चलेगा, मेरा चित्र बहुत खराब है, मेरा डायग्राम बहुत खराब है यार, ठीक है। सो तो थोड़ा एडजस्ट करके आप लोग चलना, ठीक है। तो देखो कोमल, ये क्या है, इसको हम लोग अट्रिया बोलते हैं। इसी का पार्ट एक ऑरिकल भी होता है, इसलिए अभी आप समझ लो, ठीक है, दोनों में डिफरेंस है, बहुत स्लाइट डिफरेंस है। जब फर्स्ट ईयर एमबीबीएस में जाओगे तब आपको समझ में आएगा। मैंने पुराने लेक्चर में डिटेल पढ़ाया अट्रिया ऑरिकल में डिफरेंस, लेकिन आपके लेवल पे मैं बोल रहा हूं दोनों को एक समझ के चलो। तो ये क्या है, और ये राइट साइड है, राइट ऑरिकल, ये क्या है, लेफ्ट ऑरिकल। अब बोलोगे सर आपका तो राइट इधर है, आप राइट इधर क्यों बोल रहे हो? तो देखो heart राइट कहने का मतलब ये heart का पोजीशन ऐसा है, ठीक है, ओके, ये मेरा राइट, ये मेरा लेफ्ट, ठीक है, मैं ऐसे पढ़ रहा हूं तो वो, वो डायरेक्शन मत लो, समझ गया। तो ये क्या हो गया आपका राइट, ये लेफ्ट ऑरिकल, ये फिर क्या होगा राइट वेंट्रिकल, ये क्या होगा लेफ्ट वेंट्रिकल। भैया भैया सुनो सुनो सुनो, ह्यूमन heart जो होता है इसमें आप कभी-कभी सुनते हो ना, अरे उसके दिल में छेद हो गया, ठीक है, उसके दिल में छेद हो गया कहने का क्या मतलब होता है, ठीक है। सो एक्चुअली क्या होता है, ये जो आप देख रहे हो, ये जो आप पार्टीशन वॉल देख रहे हो मेरा, ठीक है, ये partition wall during embryonic life, during embryonic life develop होता है, समझ रहे हो। ये जो पर्दा देख रहे हो ना, ये पर्दा डेवलपमेंट के समय बनता है, ठीक है। कभी-कभी जब पर्दा ठीक से नहीं बन पाता है, ये जो पार्टीशन वॉल ठीक से नहीं बन पाता है, तो उसको बोलते हैं डेवलपमेंटल डिफेक्ट। बहुत सारे टाइप्स का होता है, लेकिन आप अपने एरिया में जाओगे तो सब यही बोलेंगे दिल में छेद हो गया है, ठीक है। अब दिल में छेद हो गया है, उनको कुछ नहीं पता है, डॉक्टर उनको कॉमन लैंग्वेज में बता देता है भैया आपके बच्चे के दिल में छेद है। अब डॉक्टर बेचारा कहाँ से उसको इतना हार्ट का डायग्राम बता के बताएगा भैया आपका जो था वो सेप्टम जो था वो पार्टीशन वॉल डेवलप नहीं होगा, ऐसे थोड़ी समझाएगा, तब तो डॉक्टर पागल हो जाएगा ऐसे भी। सुनो इधर आओ, हंसो मत, इधर आओ। सो, देखो ये जो है ये क्या है, दो अट्रियम है, राइट और लेफ्ट, बोलो हाँ या ना, है ना। सो, दो अट्रियम के बीच में जो पार्टीशन वॉल होती है उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, ठीक है, इसको बोलेंगे इंटर। इंटर मतलब क्या होता है, बीच, इंटर अट्रियल सेप्टम। ऐसा क्या? हाँ भाई, आपके घर के, आपके पड़ोसी के घर के बीच में एक दीवार है तो क्या बोलोगे, अड़ोसी पड़ोसी दीवार। उसी तरह से इसको बोल रहे हैं क्या, inter atrial septum. So sir इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, inter ventricular septum, interventricular septum बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं भैया? देखो उसी तरह से हम लोग क्या बोल सकते हैं इसको, अट्रियो वेंट्रिकुलर सेप्टम, अट्रिया और वेंट्रिकुलर के बीच में है, so this is called as what, atrio ventricular septum. Now भाई साहब सुनिए मेरी बात, कान खोलकर सुन लीजिए। ये दोनों जो होता है, ये दोनों जो होता है ये थिक होता है। ये एनसीईआरटी में बहुत चुपके से लिखा हुआ है, कई लोग नहीं पढ़ते हैं, लेकिन यही जो होता है रैंक डिसाइडिंग हो जाता है। ये भाई साहब थिन होते हैं, ध्यान में रहेगा ना, ये थिकर होता है और ये थिनर होता है। नाउ अब देखो ऑरिकल जो होता है, जनरली ऑरिकल का साइज, ऑरिकल और वेंट्रिकल के डिफरेंस हमको पढ़ाऊँगा, आपको समझ में आओ। सुनो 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 सुनो, इसमें, इसमें जो ऑरिकल्स में आपने देखा था जब एनिमेशन में दिखाया था, यहाँ पे छोटे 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 मसल्स पाए जाते हैं, दिखा था हाँ या ना सर? उस समय तो मैं मूवी देख रहा था, मुझे लगा आप मूवी दिखा रहे हो, समझ में नहीं आया, तो जूम करके फिर से एनिमेशन को देना, देखना, मैं वीडियो डाल दूँगा एनिमेशन आपके ग्रुप में। तो ये जो होता है इसको हम लोग बोलते हैं मस्क्यूली पेक्टिनाटी, मस्क्यूली पेक्टिनाटी। सर क्या क्या नाम है, ठीक है, मस्कुली पेक्टिनाटी, ठीक है। अब देखो, अब देखो ये जो है ऑरिकल का साइज या अट्रिया का साइज, ठीक है, अट्रिया जो होता है, अट्रिया और वेंट्रिकल ये जो होता है इसके कंपैरिजन में स्मॉलर होता है और ये वेंट्रिकल्स का साइज जो होता है वो लार्जर होता है। ये क्वेश्चन है। दूसरा ये अट्रियम में जो होता है, अट्रियम में जो होता है, अट्रिया जो होता है थिनर होता है, ये होता है more muscular, more muscular, more muscular, ये ज्यादा इसमें मसल ज्यादा होता है, ठीक है। Now ventricles में मसल ज्यादा होता है तो लो वेंट्रिकल्स को हम ऐसे बना दे रहे हैं डायग्राम में। उसमें से, उसमें से देखो ऐसा कॉमन सेंस, कॉमन सेंस लगाओ, मसल्स का काम क्या होता है, काम करता है ना। ये ब्लड भाई साहब कहाँ भेजते हैं, बगल में तो भेजते हैं, तो मसल इनका ज्यादा स्ट्रांग होगा क्या। अब देखो ये जो है ये ब्लड को दूर तक भेजते हैं, कहाँ तक भेजते हैं भैया, लंग तक भेजते हैं। अरे सर लंग भी तो बगल में है, लेकिन इनसे ये तो यहीं पे भेज रहे हैं ना, ये तो आप जो है थोड़ा दूर भेज रहे हैं, तो इनका मसल ज्यादा स्ट्रांग हो रहा है। लेकिन लेफ्ट वेंट्रिकल देखिए, लेफ्ट वेंट्रिकल देखिए, ये भाई साहब पूरा भार संभाले हुए हैं, पूरे बॉडी को सप्लाई करते हैं, ठीक है। ब्लड एक बार पंप करते हैं तो आपके पांव तक ब्लड पहुंच जाता है। That means बोल सकते हो अगर एग्जाम में कभी आ जाए मोस्ट मस्कुलर, एग्जाम में कभी पूछ ले मोस्ट मस्कुलर, तो आंसर क्या दो दोगे आप, एलवी, लेफ्ट वेंट्रिकल। समझ रहे हैं ना, समझ में आ रहा है सर? चलो ये चीजें समझ में आई, ठीक है। ये जो होगा मोर मस्कुलर होता है। अब नाउ देखो, अब नाउ देखो ये लेफ्ट वेंट्रिकल में जो होगा इस तरह से मसल्स पाई जाती है, इसको हम लोग बोलते हैं पेपिलरी मसल्स। इस तरह से अंदर में सर उस तरह से मूवी में बहुत कुछ देखे थे, मूवी मतलब जो एनिमेशन आपको मैं दिखा रहा है, दिखाया था, इसको हम लोग बोलते हैं पेपिलरी मसल्स। तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा भाई साहब, पेपिलरी मसल्स कहाँ पाया जाता है? सर वेंट्रिकल में पाया जाता है। मस्कुली पेक्टिनाटी कहाँ पाया जाता है? यस, ऑरिकल्स में पाया जाता है। नाउ फिर देखो यहां पे जो होगा, यहां पे जो होगा आपका इस तरह से वाल्व्स मैंने जो दिखाए थे आपको, यहां वाल्व्स पाया जाता है, यहां पे भी वाल्व्स पाया जाता है, ठीक है ना। इस वाल्व्स को सपोर्ट करने के लिए यहां पे कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है, इसको हम लोग बोलते हैं कॉर्डी टेंडनी। सो एग्जाम में आएगा कॉर्डी टेंडनी कहां पाया जाता है, तो बोलोगे सर जी वेंट्रिकल्स में पाई जाती है। समझ में आई बारी बात, कॉर्डी टेंडनी कहां पाया जाएगा, वेंट्रिकल्स में पाया जाएगा। यहां पे भी क्या होगा, कॉर्डी टेंडनी।
समझ में आया? सो चार heart में चार चेंबर्स होते हैं, दो ऊपर अट्रियम, दो नीचे ventricle, right atrium, left atrium. Auricles का साइज या अट्रियल का साइज जनरली स्मॉलर होता है, वो लेस मस्कुलर होता है इन कंपेरिजन टू वेंट्रिकल जो कि लार्जर होता है और मोर मस्कुलर होता है क्योंकि उसके पास वर्क ज्यादा होता है। और वेंट्रिकल्स में क्या पाया जाता है? यस, पेपिलरी मसल्स पाई जाती है और कॉर्डी टेंडनी पाई जाती है और पेपिलरी मसल्स पाई जाती है। समझ में आया? ओके, now ये देखो यहां पे छोटा छोटा और एक मसल्स पाया जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं कोलुमनी कार्नी, कोलुमनी कार्नी, ठीक है। सो ये पूरा आप नोट डाउन करो, फिर हम heart के वाल्व्स के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। heart का वाल्व्स हम डिटेल में लेंगे, heart का वाल्व्स हम लोग डिटेल में लेंगे स्टूडेंट्स, फटाफट नोट डाउन कर लो।